Hello aspirants, HP studies में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। स्टूडेंट्स, HP allied 2024 के लिए HP STUDIES आपके लिए uh, एक राइटिंग प्रैक्टिस जो है सीरीज़ वो स्टार्ट कर रहा है, जिसमें हम क्या करेंगे, जो अलाइड में प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चन पेपर हैं उनको हम थोड़ा सा अंडरस्टैंड एनालाइज करने की कोशिश करेंगे और ये भी समझने की कोशिश करेंगे कि जब आप सो आप आपके सामने कोई एक पर्टिकुलर क्वेश्चन जो है वो दिया जाता है तो उसके अंदर क्या डिमांड्स जो है वो कमीशन आपसे रखता है, उनको भी हम अंडरस्टैंड करने की कोशिश करेंगे। बहुत छोटा सा ये लेक्चर रहेगा, एक सवाल जो है मैं आपके सामने लेके आऊँगा और उसी के अंतर्गत जो है क्या आपको अप्रोच रखना है जब इस तरह के सवाल आपसे पूछे जाएं, या फिर क्या आपका you can say style of writing क्या होना चाहिए, किस कंटेंट को ऐड करना है, ऐड नहीं करना है, वो सारी बातें हम करेंगे। सवाल 2019 के you can say question paper से है, अलाइड 2029 में सवाल आया था। सवाल देखिए that describe, पहले तो कुछ एक वर्ड्स को हम लोगों ने समझना है। Describe the role of the Prajamandal in Himachal Pradesh during the India's freedom struggle, यानी कि 4 मार्क्स और 60 वर्ड्स में जो था ये सवाल आपसे पूछा गया था। देखिए यहाँ पे प्रॉब्लम्स क्या हमेशा क्रिएट होती है जब भी आ, हम इस तरह के सवाल की बात करते हैं, क्वेश्चंस की बात करते हैं। पहले थोड़ा सा मैं कीवर्ड्स के ऊपर थोड़ा सा आपको आ, ले जाना चाहूँगा, फिर उसके बाद अप्रोच की भी हम बात करेंगे। आ, देखिए डिस्क्राइब वर्ड यहाँ पे मेंशन किया है डिस्क्राइब्ड, यानी कि इस शब्द का भी थोड़ा सा मीनिंग आप लोगों को पता होना चाहिए। यानी कि जब इस तरह के शब्द मेंशन हो एग्जाम में मान लीजिए, तो यहाँ पे एग्जामिनर जो है वो डिमांड करता है कि आप हल्का सा एक डिटेल्ड कंटेंट जो है उसको प्रोवाइड करवाएं। डिटेल्ड कंटेंट जो है या फिर अकाउंट जो है उस, उस पर्टिकुलर चीज़ के बारे में थोड़ा सा डिटेल के अंदर जो है आप लोगों ने क्या करना है, यहाँ पे उसको प्रोवाइड करना होता है आंसर्स। सिंपल भाषा में अगर मैं कहूँ तो आप ये समझ लीजिए कि जो क्लियर एंड एक factual, clear and factual narrative जो है वो पेश करना होता है। इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि जब डिस्क्राइब वर्ड आपके लिए लिखा गया है एग्जामिनेशन में मेंशन किया गया है, तो उसमें एक चीज़ का ध्यान रखना कि एक तो कोई एनालिसिस उसमें नहीं होगी, यानी कि एनालिसिस का कोई रोल नहीं है, और इवेल्युएशन का बहुत कम रोल जो है वो आपको मिलेगा। सीधा क्लियर कट रोल जो है आपने बताना होता है किसी चीज़ का कि हुआ क्या है। एक डिटेल नैरेटिव, क्लियर और फैक्चुअल नैरेटिव जो है अकाउंट जो है आपने इन फ्रंट ऑफ एग्जामिनर जो है वो रखना होता है। दूसरा वर्ड यहाँ पे मेंशन किया गया है रोल, यानी कि आपने क्या करना है, जो प्रजामंडल मूवमेंट्स हैं, देखो कुछ एक वर्ड्स हम लोगों को यहाँ पे ड्रॉ किए हैं, उनको थोड़ा सा हमें समझना पड़ेगा, ठीक है। जैसे द प्रजामंडल्स, एक तो सवाल है प्रजामंडल के ऊपर और दूसरा इनका रोल है, और वो पूछा है कि हिमाचल प्रदेश में। अब आपने यहाँ पे ये मेंशन नहीं करना कि इसका इम्पैक्ट क्या पड़ा, ध्यान से मेरी बात को समझिए दैट यहाँ पे बात ये नहीं हो रही कि what is the impact, और अगर आपसे examine you can say पूछा जाता या क्रिटिकल एनालिसिस आपसे पूछी जाती, ठीक है, आ, इस तरह के जो वर्ड्स अगर आपसे पूछे जाते, ठीक है नहीं, तो उस दौर में उस उस पर्टिकुलर कॉन्टेक्स्ट में फिर क्या होता है दैट चीज़ों के बारे में थोड़ा इम्पैक्ट आपको बताना पड़ता है, पॉजिटिव नेगेटिव्स बताने पड़ते हैं। ये हम क्वेश्चंस के साथ साथ जो है वो डिस्कस करते रहें जब भी हम बात आएगी इस तरह के सवालों की, ठीक है। तो यहाँ पे फिलहाल के लिए आप ये समझिए कि आपसे जो सवाल पूछा गया है वो ये है कि प्रजामंडल जो है उनका क्या रोल रहा है हिमाचल प्रदेश में, जब हमारे यहाँ पे इंडियन फ्रीडम स्ट्रगल जो था वो चला हुआ था। अब यहाँ इंडियन फ्रीडम स्ट्रगल के साथ आपको इसके इम्पैक्ट को नहीं बताना है, आपको सिंपल डिस्क्राइब करना है, यानी कि एक क्लियर कट नैरेटिव जो है आपको प्रस्तुत करना है एग्जामिनर के सामने। लेकिन चैलेंज क्या है, देखो चैलेंज है स्टूडेंट्स यहाँ पे नंबर ऑफ वर्ड्स, ये कहीं ना कहीं एक बड़ा चैलेंज जो है आपको देखने को मिलेगा। कैसे, वो भी मैं अभी बताता हूँ। देखो सवाल मात्र आपसे फोर मार्क्स में है और साठ शब्दों में। जब आप एनालाइज करने की कोशिश करते हैं या फिर इस सवाल को जब आप लोग सोचेंगे कि कैसे लिखना है, क्या क्या लिखना है, जो कीवर्ड्स आपने माइंड में रखे होंगे उन कीवर्ड्स के आधार पे जब आप इस सवाल को लिखने जाएंगे तो ये बहुत लेंथी भी हो सकता है। तो आप लोगों को क्या करना पड़ेगा, वर्ड्स लिमिट को भी ध्यान में रखना पड़ता है, इसलिए प्रॉब्लम्स क्रिएट होती हैं। लेकिन बेस्ट अप्रोच इसमें मैं आपको बता देता हूं कि क्या यहाँ पे रहने वाला है। ये सवाल जो है इसका आंसर भी हम लोग यहाँ पे करेंगे, आ, लेकिन उसके साथ फिर यहाँ से कुछ कॉन्टेक्स्ट मैं निकालूंगा जिनका मेंशन मस्ट है आपके इस आंसर में। तो जब भी इस तरह के सवाल आपके आएंगे तो आपने थोड़ी सी ये चीज़ें ध्यान में रखनी है कि जो लेंथी सवाल होंगे, जो कंटेंट से भरे हुए सवाल होंगे, उनमें से एक छोटा सा क्रक्स जो है वो आपने यहाँ पे निकालना है। आइए समझते हैं इस सवाल को। तो सिंपल सा सवाल है कि रोल है प्रजामंडल का हिमाचल प्रदेश में। तो सबसे पहले तो हमारे पास इसका इंट्रोडक्शन आ जाता है कि क्या इसके अंदर जो है आपने हल्का सा एक इंट्रोड्यूस जो है इसको करना है कि जो प्रजामंडल मूवमेंट्स हैं उन्होंने एक इंपॉर्टेंट रोल जो है वो you can say significant role जो है हिमाचल प्रदेश में कंट्रीब्यूशन में you can say play किया है जब भी बात इंडिया के फ्रीडम स्ट्रगल की हुई है। इतना सा आप यहाँ पे मेंशन कर देंगे, मोर देन इनफ हो जाएगा। मेन बॉडी में कंटेंट में क्या आएगा, देखिए सबसे पहले मैंने आपको बोला डिस्क्राइब है तो इसमें बहुत सारा एनालिसिस इवेल्युएशन कुछ नहीं होगा। तो सिंपल सा बताइए फॉर्मेशन हुआ प्रजामंडल्स का, प्रजामंडल्स का फॉर्मेशन हुआ princely state such as the Chamba, Mandi, Bilaspur, Sirmaur इस तरह की। और उसके साथ साथ you can say they were inspired by the large Indian freedom struggle. बस यहां तक खत्म कर देना है। जब देखो एक ही क्वेश्चन को आपको एट मार्क्स में भी लिखना है, एक ही क्वेश्चन को अगर आपने फोर मार्क्स में लिखना है तो यहाँ पे वर्ड्स की जो लिमिट है वो ही एक्सटेंड होगी रेदर देन कुछ और। तो इसलिए मैं आपको बताने की ये कोशिश कर रहा हूँ कि जब भी मैं पहले हम सवाल कर लेते हैं फिर देखिएगा कैसे अप्रोच रखना था। तो सबसे पहले तो सिंपल फॉर्मेशन इनकी बताइए। फॉर्मेशन के साथ साथ आप ये बता सकते हैं कि क्या डिमांड रखा गया था, यानी कि क्या मेन ऑब्जेक्टिव था इनका, ये आप बता सकते हैं। For example demand for the civil rights, civil rights जो हैं उनके लिए डिमांड किया गया, यानी कि the movement primarily focus on securing securing the civil rights, ठीक है।
Freedom of the speech, democratic governance जो है ये इनका मेन ऑब्जेक्टिव था, तो इसको मेंशन करना बहुत ज़रूरी है आप लोगों के लिए। देन उसके साथ साथ देखिएगा तो तीसरा रोल क्या रहा कि इन्होंने नेशनल स्ट्रगल में पार्टिसिपेट किया, बिल्कुल किया जी। अब देखो जब आप प्री के लिए पढ़ते हैं ना तो प्री के लिए आप पढ़ते हैं कि प्रजामंडल सिरमौर में बना, मंडी में बना, ये हुआ वो हुए, इस तरह से हुआ। लेकिन यहाँ पे जब बातें आएंगी तो आप लोगों को ये समझना है कि ओवरऑल कॉन्टेक्स्ट में प्रजामंडल कर क्या रहा है। जैसे देखो पार्टिसिपेशन हो रही है, the Prajamandal activist in of Himachal Pradesh align themselves with the broader Indian freedom movements led by the Indian National Congress, उन्होंने पार्टिसिपेट किया, ठीक है, इस you can say in Indian national struggle के दौरान। देन उसके बाद देखिए रोल की अगर हम बात करें, यहाँ मैं किसी तरह की इवेल्युएशन नहीं कर रहा हूँ कि प्रजामंडल का इम्पैक्ट क्या पड़ा है हमारे फ्रीडम स्ट्रगल के ऊपर, प्रजामंडल का क्या इम्पैक्ट जो है वो हमारी क्रिएशन पे पड़ा है। सिंपल रोल बताना है कि प्रजामंडल का क्या है हिमाचल प्रदेश में। तो unification and end of autocracy जो है ये भी एक रोल रहा है उनका, यानी कि जो प्रजामंडल्स मूवमेंट रही हैं स्टूडेंट्स, उन्होंने you can say significantly contribute किया है to the political awakening in the region. तो ये आप यहाँ पे पॉइंट निकालिए कि पॉलिटिकल अवेकनिंग की बात इन्होंने की है। उसके साथ साथ they help to create the awareness about the democratic governance and lay the foundation for the unification of the princely state into the democratic independent India. तो ये एक रोल जो है इनके द्वारा प्ले किया गया है, ठीक है। अब इसके होने से अब देखो इम्पैक्ट में और डिस्क्राइब में बड़ा फर्क है। जब इम्पैक्ट की अगर बात आती कि क्या इम्पैक्ट इसका पड़ा, ठीक है, या फिर एनालाइज करना पड़ता, क्रिटिकली एनालाइज करना पड़ता, ठीक है, एग्जामिन करना पड़ता, तो उस तरह की सिचुएशंस में आपको चीज़ों को पॉजिटिव नेगेटिव वे में ले जाना होता है। तो जब भी वर्ड मेंशन हो डिस्क्राइब, सिंपल डिस्क्राइब या थ्रो लाइट, इस तरह के शब्द आएंगे, थ्रो अ लाइट, इस तरह के वर्ड होंगे, सिंपल रोल, तो आपने मेंशन करना है जो फैक्चुअल नॉलेज है आपके पास, एक फैक्चुअल कॉन्टेक्स्ट जो है, नैरेटिव जो है आप लोगों ने यहाँ पे क्लियर कट नैरेटिव जो है वो आपने देना है। यानी कि अब दूसरी बात यहाँ पे ये भी हो जाती है, जब डिस्क्राइब की बात आती है एस्पिरेंट्स, तो यहाँ पे टू मच डिस्क्रिप्टिव भी नहीं होना होता कि अब ये नहीं है। देखो मैंने यहाँ पे क्या किया है, अगर आप इस चीज़ को ध्यान से समझेंगे तो यहाँ पे जो भी पॉइंट लिखा गया है उस पॉइंट के साथ हमने एक या दो लाइन को जो है वो जोड़ा है। बहुत ज़्यादा पॉइंट जो है हमने यहाँ पे मेंशन नहीं किए हैं, क्योंकि ये फिर यू, यू कैन से कि एक नेगेटिव इम्पैक्ट भी पड़ जाता है जब आप इस तरह के, यू कैन, अब जैसे मैंने बोला कि demand for the civil rights, तो सिंपल सा obviously civil rights, freedom speech और डेमोक्रेटिक गवर्नेंस। अब इसको अगर आप तीन चार और लाइनें लिख दें, यहाँ पे मेंशन कर दें, डिस्क्रिप्टिव बहुत ज़्यादा ले जाएं, तो फिर उस केस में जो है यहाँ पे ये थोड़ा सा नैरेटिव जो है वो गलत दिशा में चला जाता है, तो इसलिए मार्क्स जो है वो आपके कट जाते हैं। लेकिन अलाइड सर्विसेज में एक अच्छी बात यह है कि आपको सीधा सीधा सा सवाल लिखना होता है, इसमें ज़्यादा कोई एनालिसिस नहीं होती, वो नहीं होता है, तो दिक्कत आने वाली नहीं है, बिकॉज सवाल जो है वो फोर और एट मार्क्स में ही रहते हैं, टेन और ट्वेल्व मार्क्स का सवाल नहीं होता, तो इसलिए थोड़ा सा यू कैन से आप बोल सकते हैं प्रिविलेज मिल जाता है जब हम बात करते हैं इसकी, ठीक है। तो समझे मेरी बात को। तो डिस्क्राइब की जब बात आएगी तो इस तरह की चीज़ों को जो है आप लोगों ने यहाँ पे देखना है। अब आप देख रहे होंगे दैट वर्ड लिमिट जो है, अब आप बोलेंगे सर इस सवाल में वर्ड लिमिट जो है बहुत सारी है, बिल्कुल बहुत सारी है, तो इसको क्या करना पड़ेगा, इसको अब आपको कॉन्फाइंड करना पड़ेगा पूरी तरह से, यानी कि अब इसी सवाल को सिक्सटी वर्ड्स में आपने कैसे ढालना है, वो कला जो है, वो आर्ट जो है, वो आना ही चाहिए students. This is art, you can say the writing is all again it's art. तो ये चीज़ तो आपको यहाँ पे थोड़ा सा सीखनी पड़ेगी। जब आप किसी बड़ी चीज़ को पढ़ेंगे तो उसका छोटा क्रक्स कैसे निकालूंगा, तो छोटा क्रक्स अगर हम बात करेंगे यहाँ पे तो सिंपल सा इंट्रोडक्शन में आप अगर देखें तो यहाँ पे Prajamandals they play a significant role in the Himachal Pradesh contribution to the freedom struggle. आप यहाँ पे सीधा सीधा सा बोल सकते हैं कि यस इतना तो आपने मेंशन करना है, ये सिंपल सा एक इंट्रोडक्शन इसका बन जाता। देन उसके बाद अगर फॉर्मेशन की बात करते हैं तो सिंपल सा देखिए the formation of the Prajamandal, simple आप ये लिखते कि मेन बॉडी में क्या लिखना था, रोल की बात करें तो फॉर्मेशन ऑफ प्रजामंडल, ठीक है जी। अब यहां पे आप सिंपल सा ये लिख सकते थे दैट एट चंबा, मंडी, बिलासपुर और Sirmaur. Simple formation of Prajamandal कहां पे हुआ, एट चंबा, मंडी, सिरमौर, बिलासपुर एटसेट्रा, ठीक है। देन उसके बाद डिमांड्स फॉर सिविल राइट्स, यानी कि सिंपल यू कैन से आप सीधा सीधा सा ये कर सकते थे the primary focus, primary focus क्या था, इस पूरी लाइन को आप मेंशन कर सकते थे, ठीक है। और उसके बाद सीधा सा participation in national struggle, that's all, unification और एंड एंड ऑफ एटोक्रेसी। जब फोर मार्क्स की जब बात आएगी, अगर आप लोग ये हेडिंग्स भी डालेंगे ना तो ये हेडिंग्स जो है ये मोर देन इनफ हो जाते हैं जब बात आती है एग्जाम की, है ना, समझ रहे हैं मेरी बात। तो इसी सवाल को आप आठ मार्क्स में भी कर सकते हैं, इसी सवाल को आप फोर मार्क्स में भी कर सकते हैं। तो डिस्क्राइब का मतलब जो है आपने यहाँ पे समझना है, और इसी तरह से जो है हम लोग क्या करेंगे, आपकी आंसर राइटिंग जो है इसको, इस प्रैक्टिस को जो है आप लोगों के लिए यू कैन से प्रेजेंट करते रहेंगे। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगेगा लाइक जरूर कीजिएगा, शेयर जरूर कीजिएगा। तो मिलेंगे फिर नेक्स्ट पर्टिकुलर वीडियो में फिर से किसी एक नए सवाल के साथ, फिर मैं आपको बताऊंगा। तो आप ये समझिए कि जब हिस्ट्री की जब हम बात करते हैं तो हिस्ट्री में द प्रजामंडल मूवमेंट्स जो है it is a important topic. तो यहाँ से सवाल आने की संभावनाएं बहुत ज़्यादा हैं। हो सकता है आपके, आपसे साथ, आप, आपसे सिंपल ये ऑब्जेक्टिव्स की बात कर ले कि यू कैन से एक्सप्लेन करने को आ जाए various objective of the Prajamandal, या फिर आप लोगों से वो सवाल पूछ ले कि इंपॉर्टेंस क्या है प्रजामंडल्स की, रोल क्या है प्रजामंडल का, जो इन्होंने सवाल पूछा। या हो सकता है किसी एक पर्टिकुलर प्रजामंडल के ऊपर आपको लिखने को आ जाए, जैसे फॉर एग्जांपल अगर लिखा मान लीजिए describe the Dhami fire tragedy, तो डिस्क्राइब मतलब सीधा सीधा सा काम आपने करना है। Are you getting the point? तो ये चीज़ें थोड़ा सा आपने मेंशन करनी है और ध्यान में रखनी है। तो मिलेंगे फिर नेक्स्ट पर्टिकुलर वीडियो में फिर से किसी और नए सवाल के साथ। Till then take care, have a great day, thank you so much.